आज हम स्टार्ट करेंगे static keyword. ये जावा का लेक्चर एट है, ठीक है। इसमें हम पढ़ने वाले हैं static keyword के बारे में। क्या होता है ये थोड़ा सा मैं उसको आपके बारे आपको उसके बारे में बता देती हूँ। Static keyword in Java use for memory management, मतलब मेमोरी को मैनेज करने के लिए मेनली इसका यूज़ किया जाता है। We can apply Java static keyword. अब हम अप्लाई कर सकते हैं कहाँ कहाँ पे, वो आपको समझना है, जैसे वेरिएबल के साथ, मेथड के साथ, ब्लॉक के साथ और नेस्टेड क्लास के साथ, मतलब हम काफ़ी सारी जगह इसको यूज़ कर सकते हैं। Static keyword belong to class then instance of a class, ठीक है, ये क्लास को बिलोंग करता है, ठीक है। It is use to define class member. In a class there can be following type of class members, यानी कि स्टैटिक को कहाँ कहाँ आप यूज़ करते हो मेनली, जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। static data members, ठीक है, यानी कि हम डेटा मेंबर्स कैसे बनाएंगे स्टैटिक, that means कि वेरिएबल। अभी तक हमने नॉर्मल वेरिएबल बनाए थे, अब हम बनाएंगे स्टैटिक वेरिएबल, ठीक है। एक हो गया static block, ठीक है, हम आपको बताएंगे static block बनाना, मतलब static block कैसे बनाया जाता है। एक होता है static method. तो हम इसके तीन यूज आज पढ़ने वाले हैं, हम उसमें दो तीन प्रोग्राम्स देखेंगे, आपको बहुत अच्छे समझ आ जाएगा। एक तो स्टैटिक डेटा मेंबर्स के साथ, static block के साथ, static method के साथ। अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट static data member. तो पहले थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर हमें एक साथ यूज़ करके दिखा दूंगी। Static variable can be use to refer the common property of all object, यानी कि स्टैटिक की जो वैल्यू होगी वो पूरी क्लास के लिए कॉमन होगी, ठीक है। लाइक जैसे आप इसमें दिया हुआ कंपनी नेम ऑफ एम्प्लॉयज या कॉलेज नेम स्टूडेंट के लिए कॉमन होगा ना। अगर कॉलेज नेम में या कंपनी नेम में कोई चेंज होता है तो क्या होता है, वो सबके लिए, सारे स्टूडेंट्स के लिए इक्वली इफेक्ट करता है। Represent class attribute, that is information common to all object of a class, ठीक है। जैसे अभी हमारे थोड़े टाइम पहले, I think four years five years पहले करेंसी चेंज हुई थी, तो उसका इफेक्ट पूरे इंडिया पे पड़ा था, आप समझ लो ना ये बात। तो वो एक तरह से स्टैटिक हो गया, आप ऐसे समझ लो। इनकी जो चेंजेस होगा वो कोई पर्टिकुलर एक पार्ट के लिए नहीं होगा, ओवरऑल होगा। तो represent class attribute that is information common to all the objects of a class, सबके लिए कॉमन रहा है, ऐसा नहीं है कि कोई पुराने वाला थाउजेंड का नोट यूज़ कर पा रहा है या फाइव हंड्रेड का, नहीं, वो चेंजेस सबके लिए इक्वल है। वैसे ही आप मान लो static keyword है। Only a single copy of static data member is created, एक ही कॉपी इसकी क्रिएट होती है, single copy is shared by, मतलब एक ही कॉपी या एक ही चीज़ सबके लिए कॉमन होती है, ठीक है। अब क्या है इसमें, single copy is shared by all objects of a class. Static variable gets memory only once, ठीक है, एक बार लेते हैं क्लास एरिया में, एट द टाइम ऑफ कब होती है इसमें, जब क्लास लोड होती है। एडवांटेज क्या है स्टैटिक वेरिएबल के, it makes your program memory efficient, यानी कि हमारी मेमोरी को क्या करता है, सेव करता है। तो ये हमने थोड़ा सा पढ़ा स्टैटिक डेटा मेंबर्स के बारे में, जिसको हम बोलते हैं स्टैटिक वेरिएबल। अब हम पढ़ेंगे static method के बारे में।
हम क्लास में static method क्यों बनाते हैं? आपको जावा की फर्स्ट क्लास से ये डाउट अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन आज आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी स्टैटिक से related. If you apply static keyword with any method, वो कह रहा है कि किसी भी मेथड के अगर आप स्टैटिक लगा दो, इट इज नोन एज, वो मेथड कैसा बन जाता है? static method, ठीक है। A static method belong to a class, किसको बिलोंग करता है? क्लास को, rather than object of a class. Object को बिलोंग नहीं करता, किसको बिलोंग करता है? क्लास को। Static method can be invoke, ध्यान से समझिए इस बात को, static method can be invoke without the need for creating an instance of a class. जैसे आपको पता होगा अभी तक हमने जितने भी मेथड बनाए सब कैसे कॉल हो रहे थे, जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे थे उस ऑब्जेक्ट से उस मेथड का कॉल हो रहे थे। मगर static method कैसे कॉल हो सकता है, उसके लिए ऑब्जेक्ट की नीड ही नहीं है। आप ऑब्जेक्ट से कर सकते हो बट ऑब्जेक्ट की नीड ही नहीं है, वो डायरेक्टली क्लास के नेम से ही कॉल हो जाएगा। Static method can access, static method access कर सकता है किस चीज़ को? static data members को, and change value, can change कर सकता है उसकी वैल्यू को, ठीक है। रिप्रेजेंट करना class behaviour, they are invoke directly from the same class. किससे डायरेक्टली इन्वोक हो जाता है? सेम क्लास में, तो क्लास का नेम भी यूज नहीं करना पड़ता, आप मेथड का नाम लिखो डायरेक्टली कॉल हो जाता है with the help of class name from a different class. और अगर किसी और क्लास में यूज़ करना हो तो क्लास के नेम से आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो अभी हमने थोड़ा सा पढ़ा static data members के बारे में, एक ओवरव्यू लिया। अब हमने लिया static method के बारे में, ठीक है। कुछ रेस्ट्रिक्शन है static method के साथ। Static method can not use non static data member, ठीक है। किसको यूज नहीं करता? जो कि स्टैटिक नहीं है। जो स्टैटिक नहीं है उसको क्या बोला जाता है? नॉन स्टैटिक। और call non static method directly, और किसको कॉल नहीं कर सकता? जो मेथड स्टैटिक नहीं है उसको कॉल नहीं कर सकता। This and super can not be use, ठीक है। दिस ना तो this keyword use होगा, अभी आपने दिस नहीं पढ़ा है, वो नेक्स्ट सेशन में मैं आपको पढ़ाऊंगी। This and super can not be use, static के साथ ये दोनों यूज नहीं हो सकते, ठीक है। अब बात कर लेते हैं static block की। तो जैसे static block है सिंपल, आपने स्टैटिक लिखा, उसको स्टार्ट किया, उसको क्लोज कर दिया, अब उसको सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा। तो अब मैं आपको एक प्रोग्राम बताने जा रही हूँ जिसमें हम तीनों चीज़ें यूज़ करने वाले हैं, तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। मैं एक नोटपैड की फाइल ले रही हूँ। अब हम इसमें तीनों चीज़ें पढ़ेंगे। क्या क्या? सबसे पहले स्टैटिक वेरिएबल पढ़ेंगे। तीनों चीज़ें मतलब एक ही प्रोग्राम के अंदर मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले इसका साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं। देखो हमने एक क्लास बनाई, ठीक है, टिकट, कोई भी क्लास बना सकते हैं, हमारी मर्जी। उसके बाद अभी तक तो मैं नॉर्मल वेरिएबल ले रही थी, अब एक स्टैटिक लेती हूँ।
एक हमने स्टैटिक वेरिएबल लिया और एक नॉर्मल वेरिएबल लिया। इसमें हम तीनों चीज़ें यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। इंट नंबर ये कैसा वेरिएबल है? नॉन स्टैटिक वेरिएबल यहाँ पे हमने स्टैटिक लगा दिया तो ये ऐसा वेरिएबल बन गया, एक स्टैटिक वेरिएबल ठीक है, अब मैं आपको बताऊँगी, एक static block बनाना है। ठीक है, इसको स्टैटिक लिखेंगे, स्टार्ट करेंगे और क्लोज करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, एक static block. आप चाहो तो इसमें एक मैसेज भी प्रिंट करा सकते हो, I am static block. ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे, जो भी हमारा वेरिएबल है लाइक काउंटर स्टैटिक वेरिएबल है, उसको इनिशियलाइज कर सकते हो आप। कहाँ से? ज़ीरो से। ठीक है, ये तो static block बना दिया। अब मैं बना रही हूँ कंस्ट्रक्टर। आपको पता ही है कंस्ट्रक्टर क्लास के नाम का होता है। उसके अंदर अब मैं किसको इनिशियलाइज कराऊँगी, नॉर्मल वेरिएबल को। तो उसमें मैंने क्या किया, काउंटर को प्लस प्लस कर दिया, यानी कि काउंटर की वैल्यू इंक्रीज होती जाएगी और उसमें स्टोर हो जाएगी। अब एक नॉर्मल मेथड बना रही हूँ मैं आपके सामने, पब्लिक वॉइड शो। ठीक है, नॉर्मल मेथड है, इसमें हम एक कोई भी मैसेज प्रिंट कर देते हैं, system dot out dot print L N. मान लो हम टिकट नंबर प्रिंट कर रहे हैं ना, स्पेस दे दो और नंबर को हमने प्रिंट कर दिया। अब मैं कॉल करा रही हूँ स्टैटिक मेथड, मतलब static method क्रिएट कर रही हूँ, पब्लिक, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस स्टैटिक लगा देंगे, स्टैटिक इंट गेट काउंटर, उसके बाद इसको रिटर्न कर देंगे। ठीक है, अभी मैं इसको एक बार आपको पूरा अच्छे से समझाऊंगी। आ, ये हमारा क्लास हो गई। अब हम ये भी कर सकते हैं, उसके लिए एग्जीक्यूशन के लिए सेपरेट क्लास ले लेते हैं, क्लास टिकट टेस्ट। ठीक है, मेन हम इसके अंदर बना लेते हैं।
तो मेन मेथड के अंदर अब हम क्या करेंगे, क्लास को यूज़ करेंगे। अब सबसे पहले हमने अभी अभी क्लास बनाई थी, क्लास का नाम क्या था हमारी, टिकट। तो टिकट का हम क्या बनाएंगे, ऑब्जेक्ट, क्योंकि हमने सारे मेथड तो वैसे बनाए नहीं है, नॉर्मल भी बनाए हैं, तो आप उसका ऑब्जेक्ट बना सकते हो, ticket T equals to new ticket. ठीक है, आप चाहो तो इसमें एक मैसेज भी प्रिंट कर सकते हो, ये चॉइस है आपकी, कोई कंपलसरी नहीं है। क्रिएटिंग, अब देखो जो कंस्ट्रक्टर है उसके अंदर कोई पैरामीटर तो नहीं है ना, तो मैं यहाँ पे भी नहीं दूंगी। ठीक है, अब मैं एक और इसका कंस्ट्रक्टर बना रही हूँ, मतलब एक और बार इसका इंस्टेंस बना रही हूँ। वेरिएबल का नाम बदल दो, यहाँ पे लिख सकते हो टी वन, इसको लिख दो टी टू, न्यू टिकट। अब हमें पहले ऑब्जेक्ट को कॉल करना है, ठीक है, तो आप लिख सकते हो मैसेज, चाहो तो मत लिखो। फर्स्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब सेम सेकंड का भी लिखना है तो इसी को कॉपी पेस्ट कर देते हैं, फर्स्ट की जगह यहाँ सेकंड। मैं अब इसको दोबारा से समझाऊंगी आपको तो समझ आ जाएगा। अब हमें लास्ट मेथड कॉल करना है, टोटल टिकट प्लस। अब आपको पता है मैंने आपको क्या बोला था, जो स्टैटिक है वो डायरेक्टली कॉल हो जाएगा। ये आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर।
ठीक है, अभी अब इसको एक बार समझते हैं पूरे प्रोग्राम को, तब करेंगे। सबसे पहले हमने एक क्लास बनाई टिकट, ठीक है, उसके अंदर हमने एक नॉर्मल ओ एक स्टैटिक वेरिएबल बनाया काउंटर, एक नॉर्मल वेरिएबल बनाया, ठीक है, आपको डिफरेंस भी समझ आ जाएगा। फिर हमने एक static block बनाया, आपको पता है static block का काम क्या होता है, जो स्टैटिक डेटा मेंबर्स होते हैं उनको इनिशियलाइज कराना है। तो काउंटर कैसा मेंबर है, एक स्टैटिक डेटा मेंबर्स को इनिशियलाइज करा दिया। फिर हमने एक कंस्ट्रक्टर बनाया, ठीक है, उसका काम क्या है, एक नॉर्मल वेरिएबल को इनिशियलाइज कराना, तो उसने नॉर्मल वेरिएबल को इनिशियलाइज कराया, ठीक है। फिर एक हमने शो मेथड बनाया जिसमें हमने प्रिंट करना है टिकट मेंबर, या टिकट मेंबर की जगह आप इस पर डाल दो टिकट नंबर, ठीक है। अब नंबर मतलब जैसे मान के चलो कि आज पहली टिकट सेल हुई तो हम उस पर नंबर डाल रहे हैं वन, दूसरी टिकट हुई तो दो, अगर मतलब टेन टिकट सेल हुई तो टेन, अगर हंड्रेड टिकट सेल हुई तो हंड्रेड। तो लास्ट में जिसको लास्ट टिकट मिलेगी उसकी टिकट पे क्या लिखा हुआ होगा हंड्रेड, जिसको फिफ्टी नंबर की टिकट मिलेगी उस पर क्या लिखा होगा फिफ्टी। और टोटल टिकट की बात होगी तो जितनी, जैसे मान लो हंड्रेड नंबर तक प्रिंट हो गई, तो अगर कोई आपसे पूछेगा टोटल कितनी टिकट सेल हुई तो आप बोलोगे हंड्रेड या थाउजेंड, जो भी हो सकती है। तो वो कंसेप्ट है, समझ गए। तो इसमें मैं तीनों चीज़ें यूज़ करके दिखा रही हूँ आपको। तो हमने कंस्ट्रक्टर के अंदर ये इनिशियलाइज कर दिया नॉर्मल को शो मेथड, तो ये टिकट के नंबर को प्रिंट करेगा, जैसे टिकट पे वन है टू है ऐसे। दूसरा मेथड क्या बनाया हमने, कैसा मेथड बनाया, static method. इसका काम है टोटल टिकट बताना। जैसे मैंने बोला हंड्रेड टिकट सेल हुई तो हंड्रेड को बताएगा। अब हमने दूसरी क्लास बनाई है टिकट टेस्ट। टिकट टेस्ट का काम क्या है, दोनों के लिए, दो टिकट के लिए दो ऑब्जेक्ट बनाए, दोनों के शो मेथड को कॉल कराया, और उसके बाद लास्ट में कितनी टोटल टिकट सेल हुई ये इसमें आ जाएगा। तो अब हम इसे किस नाम से सेव करेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। अभी तक ऐसा कुछ, जब क्लास, एक क्लास है टिकट नाम से और दूसरी क्लास है टिकट टेस्ट नाम से। अब आपको ये कंफ्यूजन हो कि हमें प्रोग्राम किस नाम से सेव करना चाहिए, तो आप ध्यान रखो जिस क्लास में मेन मेथड है, दोबारा से रिपीट कर रही हूँ, जिस क्लास में मेन मेथड है हमेशा प्रोग्राम को उसी नेम से सेव करते हैं। तो मेन मेथड किस क्लास में, टिकट टेस्ट में। तो हम फाइल पर जाएंगे, सेव, जावा लर्न के अंदर टिकट टेस्ट डॉट जावा, किस नाम से करेंगे, जिस क्लास में मेन है, और यहाँ पे क्या कर देंगे, ऑल फाइल्स। हो सकता है अभी इस प्रोग्राम में काफ़ी सारी मिस्टेक निकले, तो अब हम उसको देख लेते हैं रन करा के। कमांड प्रॉम्प्ट पे आएंगे, C D dot dot folder से बाहर आएंगे, फिर C D Java underscore learn, ठीक है, फिर Java C ticket test dot Java, ठीक है।
इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं है, अगर मिस्टेक होती तो आ जाता। जावा टिकट टेस्ट क्या आ गया? Creating ticket object, first object it is a ticket number. Ticket number क्या है? फर्स्ट टिकट पे वन प्रिंट हो गया। सेकंड ऑब्जेक्ट के लिए it is ticket number two, two print हो गया। समझ गए? जैसे अब आ गया टोटल टिकट, कितनी टिकट सेल हुई? टू। अगर मैं ये थ्री कर दूं, तीन के लिए बना दूंगी तो क्या हो जाएगा? थ्री। वो भी आप देख सकते हो, वो कोई ज़्यादा टफ वर्क नहीं है। मुझे क्या करना है, बस यहाँ पे एक और ऑब्जेक्ट बनाना है। मैं इसको कॉपी पेस्ट कर रही हूँ, टी टू टी थ्री, ठीक है, तीन टिकट बना दी। अब तीसरे को प्रिंट करना है तो कैसे करेंगे, इसी को भी कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। अब ये सेकंड का ऑब्जेक्ट था, अब ये थर्ड के लिए, और यहाँ पे टी टू की जगह टी थ्री। अब आप देख सकते हो, दोबारा से कंपाइल करा देती हूँ। क्या आ गया? पहली ticket first object, ticket number क्या है पहली पे वन, दूसरी पे क्या है टू, तीसरी पे क्या है थ्री, और टोटल टिकट की बात करें तो थ्री। तो आपको ये समझ आ गया। एक बार इसको पूरा समझ लेते हैं अच्छे से। स्टैटिक डेटा मेंबर जो है, ये कैसा मेंबर है? स्टैटिक। तो कभी भी स्टैटिक बनाओगे उसको किसके अंदर इनिशियलाइज करोगे? static block के अंदर। समझ गए किसके अंदर इनिशियलाइज हो रहा है? Static block. अब आपको ये याद रखना है static block कैसे बनता है। स्टैटिक लिखो, कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट करो, कर्ली ब्रेसेस क्लोज करो, तो क्या बन जाता है? एक static block. ठीक है, ये क्या है? कंस्ट्रक्टर। आप चाहो तो इसके अंदर मैसेज भी लिख सकते हो, आपको समझना है तो system dot out dot print L N, यहाँ पे आप लिख सकते हो I am static block. ठीक है, अभी मैं पहले स्टैटिक वाले आपको दिख के दिखा देती हूँ। देखो सबसे पहले क्या है, क्रिएटिंग टिकट ऑब्जेक्ट मेन में, लेकिन जैसी क्लास बनी उससे पहले ही क्या प्रिंट हो गया? I am static block. और ध्यान से देखो ये सिर्फ एक ही बार आ रहा है, दोबारा रिपीट नहीं हो रहा बिल्कुल। क्यों? मैंने आपको क्या बोला था, static block एक ही बार एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, तो ये static block हो गया। अब कंस्ट्रक्टर को देख लेते हैं, system dot out dot print L N, I am S T R U C T O, I am constructor. अब आप देखो कंस्ट्रक्टर जितनी बार क्लास का ऑब्जेक्ट बनेगा कंस्ट्रक्टर उतनी बार कॉल होगा। अब आपको डिफरेंस दिखाती हूँ, देखो creating ticket object I am static block, तीन बार कंस्ट्रक्टर, पहली बार कंस्ट्रक्टर, दूसरी बार, तीसरी बार। आप समझ में आ गया क्यों मैंने तीनों के ऑब्जेक्ट एक साथ बनाया। अगर मैं अलग अलग बनाऊं तो क्या होगा, एक साथ नहीं आएगा ये मैसेज। अगर मैं ऐसे इस लाइन को यहाँ से हटा दूं, यहाँ लिख दूं पहले टिकट के बाद, तो यहाँ पे कॉल हो जाएगा। दूसरे टिकट के बाद अब देख सकते हो, देखो I am static block एक ही बार आ रहा है, I am static block, फिर आ रहा है I am constructor, फिर फर्स्ट ऑब्जेक्ट, फिर टिकट, फिर टिकट की वैल्यू वन हो गई, फिर I am constructor यानी कि दोबारा कंस्ट्रक्टर वाले में जाएगा, फिर सेकंड ऑब्जेक्ट, फिर टिकट मेंबर टू, फिर I am constructor third object. अगर आप टेन बनाओगे तो टेन आ जाएंगे। आपको थोड़ा सा समझ आ गया होगा कि static block क्लास में सिर्फ एक ही बार एग्जीक्यूट होता है, क्योंकि static data member सिर्फ एक ही बार एग्जीक्यूट होता है। तो इस तरीके से हम उसे आगे करेंगे, यानी कि static data member होगा वो एक बार कॉल, स्टैटिक जो ब्लॉक होगा वो एक बार कॉल होगा, कंस्ट्रक्टर उतनी बार कॉल होता है जितनी बार उसका ऑब्जेक्ट बनाते हो। यानी कि मैंने कितने ऑब्जेक्ट बनाया, ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट बनाया, ये सेकंड ऑब्जेक्ट बनाया और ये थर्ड ऑब्जेक्ट, कंस्ट्रक्टर उतनी बार कॉल होगा। तो जब मैसेज प्रिंट किया उससे आपको समझ आ गया। अब बात कर लेते हैं static method की। तो देखो ये मेथड स्टैटिक है। अब डिफरेंस क्या है नॉर्मल मेथड में और static method में, तो आप देख सकते हो। जो नॉर्मल मेथड है शो मेथड, वो डायरेक्टली उससे कॉल हो रहा है, और जो, अ, static method है वो कैसे कॉल हो रहा है, क्लास के नाम से। देखो ठीक है, static method किसके नेम से कॉल हो रहा है, क्लास के नेम से कॉल हो रहा है। तो आपको बस यही चीज़ समझनी है कि जो स्टैटिक, अगर यही मेथड मैं इस क्लास के अंदर कॉल कराती, मतलब टिकट क्लास के अंदर कॉल कराती, तो मुझे क्लास का नाम भी यूज़ नहीं करना पड़ता, डायरेक्टली क्या लिख देती, गेट काउंटर। तो बस यही थोड़ा सा है। अब मैं इस रिलेटेड आपको एक प्रोग्राम करा रही हूँ जिसमें मैं स्टैटिक काफ़ी सारे चीज़ें होंगी और आपको वो बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। अब हम एक, अ, न्यू प्रोग्राम करेंगे जिसमें मैं सारा, सारा आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा स्टैटिक वाला। अब देख सकते हो सबसे पहले हमने एक क्लास ले रहे हैं, इसका नाम कुछ भी रख देते हैं, जैसे मैंने ये रख दिया। अब उसके अंदर मैं एक static block बना रही हूँ, तो मैंने लिखा static start close system dot out dot print L N. यहाँ पे अब जैसे ए है तो ए is loaded, ठीक है। अब आप लोगों को खुद इसका आउटपुट गैस करना है, तब मैं उसके बाद में बताऊंगी। फिर हम एक कंस्ट्रक्टर बना रहे हैं पब्लिक ए, यहाँ मैंने लिखा सिस्टम डॉट एल एन, I am class A construct. फिर उसके बाद है क्लास बी। अब एक और क्लास बना देते हैं बी, अलग क्लास, उसके अंदर भी मैं एक static block बना रही हूँ, static system dot out dot print L N. यहाँ पे हमने लिखा
वो तो आप भी करते
B is loaded, public static void display. यानी कि पहली वाली क्लास में मैंने क्या किया, कंस्ट्रक्टर बनाया, दूसरी क्लास में मैं क्या कर रही हूँ, static method बना रही हूँ। तो हम लिख देंगे इसके अंदर system dot out dot print L N display of B. ठीक है, या तो ये लिख दो खाली static, static method class B. अब उसके बाद आ गया
ये मीडियम वाले मीडियम क्लास में से है
क्लास सी। फिर हमने स्टैटिक एक वेरिएबल ले लेते हैं,
पीलापन आ जाता है पीलापन आ जाएगा।
स्टैटिक
दो साल बाद डेढ़ साल।
वैल्यू, उसको एक वैल्यू दे देंगे। यहाँ पे एक मैसेज लिख सकते हो, आपको पता रहे, dot out dot print L N. यहाँ आपने लिख दिया सी is loaded. ठीक है, अब एक क्लास बना रहे हैं, final class D, static system dot out dot print L N. यहाँ पे आपने लिख दिया डी is loaded.
पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, यहाँ स्ट्रिंग एरे, ठीक है। उसके बाद अब सारी क्लासेस का ओवरव्यू हम यहाँ पे देंगे। सिस्टम, ये मैसेज है, ये देना मैंडेटरी नहीं है, बट समझने के लिए। Create reference variable of class A, A का रेफरेंस वेरिएबल बनाएंगे। फिर सिस्टम एल एन, यहाँ पे लिखेंगे बी डॉट डिस्प्ले।
मशीन से होती है मशीन से।
अब आप देख सकते हो मैंने डायरेक्टली क्लास के नेम से मेथड कॉल कराया है। फिर एक और मैसेज दे देंगे system dot out dot print L N, यहाँ पे अब लिखेंगे C value is plus C dot value, system dot out dot print L N
हाँ टेंपो में आ जाएगा।
क्रिएटिंग
तीन सौ लेगा टेंपो वाला।
ए। अब इसको एक बार समझ लेते हैं, फिर आपको इसका आउटपुट राइट करना है खुद। इसको सेव करती हूँ मैं डी नाम से, क्योंकि आपको पता है जिस क्लास में मेन होता है क्लास को उसी नाम से सेव करते हैं। ये देखो, सबसे पहले एक क्लास बनाई है ए, उसके अंदर मैंने एक static block रखा है और एक कंस्ट्रक्टर रखा है, ठीक है। फिर हमने ए क्लास को फिनिश कर दिया है। फिर हमने क्लास बी बनाई है जिसके अंदर static block रखा है और फिर एक मेथड रखा है, लेकिन ये मेथड कैसा है, डिस्प्ले, सॉरी static method. फिर बनाई है क्लास सी, उसके अंदर खाली static block बनाया है, ठीक है, जिसके अंदर एक स्टैटिक डेटा मेंबर को इनिशियलाइज कराया है।
हाँ साढ़े छः के आसपास, सौ दो सौ देखिए ऊपर।
उसके बाद क्लास डी बनाई है, मतलब static block मैंने सब में बनाया है। फिर मेन, फिर रेफरेंस वेरिएबल बनाया है क्लास ए का, ठीक है। फिर लिंक किया है बी को, ये मतलब मैसेज दिया है इसे समझने के लिए।
नहीं चौखट
फिर उसका डिस्प्ले मेथड कॉल कराया है, फिर सी की वैल्यू को प्रिंट कराया है और फिर क्लास ए का ऑब्जेक्ट बनाया है।
नहीं है साथ में।
अब आपको इसका आउटपुट गेस करना है आप इस चीज़ को नोट डाउन करके सोच के कि कौन सी क्लास सबसे पहले लोड होगी। अब देखो मैंने ए क्लास में भी static block बनाया, बी में भी, सी में भी, डी में भी। तो आपको आउटपुट लिखना है पहले इसका, आपको एक मिनट पॉज करना है वीडियो, पहले इसका आउटपुट लिखना है कि क्या कौन सी क्लास पहले एग्जीक्यूट होगी। पहले ए एग्जीक्यूट होगी, बी होगी, सी होगी, डी होगी। आपको सब कुछ किसके बेस पे करना है, इसके बेस पे। ये देख के आपको देखना है कि पहले डी क्लास एग्जीक्यूट होगी, ए होगी, बी होगी या सी होगी। अब एक मिनट के लिए पॉज करिए, पहले आउटपुट लिखिए, फिर अब मैं बता रही हूँ, ठीक है। अब देख सकते हो इस क्लास में मेन है तो सबसे पहले कौन सी क्लास एग्जीक्यूट होगी। ऑब्वियसली बात है जिस क्लास में मेन है तो सबसे पहले वहीं से स्टार्ट करना है। तो जावा सी डी डॉट जावा, इसमें कोई एरर नहीं आया, एरर आता जावा डी, ठीक है। अब आपने आउटपुट लिख लिया, अब आप चेक करिए सबसे पहले कौन सी क्लास एग्जीक्यूट होगी, डी, ठीक है। तो क्या आ गया, डी इज लोडेड. उसके बाद रेफरेंस वेरिएबल किसका बन रहा है सबसे पहले, ए क्लास का। तो मैसेज तो आ जाएगा reference variable of class A, but A load नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट नहीं बनाया। ऑब्जेक्ट कहाँ पे बनाया है, यहाँ पे, तो ए लोड नहीं होगी। आप देख सकते हैं create reference variable of class A, लेकिन ए लोड नहीं हुई। फिर क्या आ गया उसके बाद वाला मैसेज, लिंकिंग ऑफ बी। बी को लिंक कर रहे हो, बी क्या जब डिस्प्ले मेथड कॉल करा रहे हो, जब किसी क्लास का मेथड कॉल हो रहा है तो ऑब्वियसली वो उससे पहले ही लोड होगी। तो फिर कौन सी क्लास लोड होगी, बी। फिर उसका मेथड कॉल होगा बी क्लास का। सेम एज सी क्लास का वेरिएबल प्रिंट करा रहे हो, वेरिएबल की वैल्यू, तो ऐसा नहीं हो सकता कि पहले वैल्यू प्रिंट हो जाए, पहले वही क्लास लोड होगी। तो फिर क्या होगी, पहले सी क्लास लोड होगी, फिर उसकी वैल्यू प्रिंट होगी। फिर again creating object of A, class A का ऑब्जेक्ट बनेगा, यस, जैसे ही ऑब्जेक्ट बनेगा ए क्लास लोड होगी और then उसका कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। तो सबसे पहले ए लोड होगी, फिर उसका कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। तो इस तरीके से इस प्रोग्राम में हमने सारी चीज़ें ले ली हैं। तो होपफुली आपको static keyword बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा।